नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल TheEngineersTrade में। मैं हूं आपका दोस्त मनीतोष कुमार। तो दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे गेल इंडिया के बारे में। जैसा कि आपको पता होगा, कंपनी अपना क्वार्टर फोर का नंबर अभी अभी थोड़ी देर पहले डिस्क्लोज किया है। तो चलिए देखते हैं बेसिकली क्या है क्वार्टर फोर के नंबर्स के अंदर। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूँ, कंपनी ने डिविडेंड देने का ऐलान दिया है। जी फाइनल डिविडेंड कंपनी ने इस क्वार्टर में दिया है। एक रुपये प्रति शेयर के हिसाब से कंपनी ने डिविडेंड देने का ऐलान किया है। थोड़ा सा कम है लेकिन कोई बात नहीं है, कंपनी ने दिया है डिविडेंड, ये अच्छी बात है। चलिए देख लेते हैं नंबर्स क्या है किस इस क्वार्टर के, क्योंकि इस क्वार्टर में कंपनी ने बहुत मिक्स नंबर दिए हैं। कैसे क्या नंबर्स दिए हैं चलिए देख लेते हैं। बेसिकली पिछले क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू था पच्चीस हज़ार सात सौ पचहत्तर करोड़ के आसपास था, जबकि इस क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू थोड़ा सा गिर के छब्बीस हज़ार नौ सौ अड़सठ करोड़ के आसपास है। तो देखा जाए तो तीन परसेंट के आसपास की गिरावट है कंपनी के रेवेन्यू के अंदर क्वार्टर क्वार्टर, जो कि मुझे ज़्यादा कुछ नहीं लगता, फ्लैट मेरे हिसाब से है। लेकिन पिछले साल की बात करें तो पिछले साल कंपनी का जो रेवेन्यू था पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास करोड़ के आसपास था। तो वहाँ से देखें तो वहाँ से एक मैसिव जंप देखने को मिली है। अप्रोक्सीमेटली बोले तो मतलब सत्तर परसेंट के आसपास का जंप है कंपनी के रेवेन्यू के अंदर, जो कि एक मेरे हिसाब से बहुत ही बेहतरीन नंबर्स है। साल दर साल अगर देखा जाए तो सत्तर परसेंट के आसपास का जंप कंपनी के रेवेन्यू के अंदर देखने को मिला है, जो कि एक्सेलेंट है, एक्सेलेंट है एक तरह से। देखा जाए एक्सपेंस देख लेते हैं। बेसिकली पिछले क्वार्टर में कंपनी ने बाईस हज़ार एक सौ उन्नीस करोड़ कंपनी ने खर्च किए थे, जबकि इस क्वार्टर में कंपनी ने तेईस हज़ार आठ सौ पैंतालीस करोड़ रुपये खर्च किए, जबकि थोड़ा सा ज़्यादा है इस क्वार्टर में एक्सपेंस, क्योंकि ऑब्वियसली आप सभी को पता है कि इस क्वार्टर में कंपनी का क्या हुआ था। इस क्वार्टर में कॉस्ट ऑफ मटेरियल पर थोड़े ज़्यादा कंपनी को कुछ, ये कंपनी ने कुछ जगह पे एक थोड़े से खर्च ज़्यादा किए हैं, जिसमें देख लीजिए ये है purchase of stock in trade, वहाँ पे कंपनी ने इस क्वार्टर में उन्नीस हज़ार आठ सौ करोड़ रुपये के आसपास खर्च किए हैं, जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले अप्रोक्सीमेटली तेईस सौ करोड़ के आसपास ज़्यादा है। इस वजह से थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है प्रॉफिट के अंदर। कैसे देखने को मिली है देख लेते हैं। देखिए पिछले क्वार्टर में क्या था, कंपनी का प्रॉफिट जो था, एक सेकंड ये नीचे रहा, कंपनी का जो प्रॉफिट था पिछले क्वार्टर में तीन हज़ार दो सौ सतासी करोड़ था, जबकि इस क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट घट के दो हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ हो गया है। जबकि पिछले साल की बात करें तो पिछले साल तो कंपनी का प्रॉफिट उन्नीस सौ सात करोड़ आसपास था। तो साल दर साल अच्छी खासी जंप है, अप्रोक्सीमेटली बोल सकते हैं वही कंपनी के प्रॉफिट के अंदर अप्रोक्सीमेटली चालीस परसेंट के आसपास का जंप है साल दर साल। लेकिन क्वार्टर ऑफ क्वार्टर थोड़ी सी गिरावट देखने को मिली है, जो कि मैंने आपको बताया कि अगर इस क्वार्टर में कंपनी अगर यहाँ पे थोड़ा सा मिनिमाइज कर लेती, यहाँ पे जो purchase purchase of stock in trade, यहाँ पे कंपनी ने जो तेईस सौ करोड़ रुपए ज़्यादा खर्च किए हैं, अगर वो तेईस सौ करोड़ अगर बचा लेती कंपनी, तो वो तेईस सौ करोड़ अगर हम यहाँ पे ऐड करते, तेईस सौ करोड़ रुपए यहाँ पे ऐड करते, तो ये टोटल बन के आ जाता हमारा अप्रोक्सीमेटली पाँच हज़ार करोड़ के आसपास। तो उस हिसाब से देखें तो नंबर्स बहुत ही बेहतरीन होते, साल दर साल क्वार्टर क्वार्टर बहुत ही शानदार होते। लेकिन कंपनी ने वहाँ पे एक्सपेंस थोड़ा ज़्यादा किया है, तो उस वजह से कंपनी के प्रॉफिट के अंदर थोड़ा सा दबाव देखने को मिला। लेकिन मुझे नहीं लगता कि एस, इस इस वजह से कंपनी के शेयर के अंदर कोई गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि ये कंपनी का मेन एक्सपेंस नहीं है, कंपनी स्टॉक के ऊपर एक्सपेंस की है। तो उस वजह से मुझे मुझे नहीं लगता कि शेयर के अंदर कोई गिरावट होगी। मुझे लगता है कि नॉर्मल रिजल्ट है, एवरेज रिजल्ट है, इससे नहीं शेयर ऊपर जाएगा नहीं नीचे जाएगा, शेयर एक रेंज में जो चल रहा है उसी रेंज में चलता रहेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। मेरे हिसाब से रिजल्ट नहीं अच्छा है नहीं ख़राब है, एवरेज है। बस ये बताना था, साथ में बताना था अगर वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दे, साथ में साथ सब्सक्राइब कर दे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।